आज की चर्चा करेंगे हम कॉंग्रेस पर कॉंग्रेस लगातार बीजेपी पर हमलावर है और बीजेपी पर कॉंग्रेसी देश भर में क्यों हमलावर है क्यों विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं पूरी कहानी हम आपको बताते हैं राहुल गांधी को गुजरात हाई कोट से राहत नहीं मिलने पर कॉंग्रेसी देश भर में बीजेपी पर हमलावर है। इसे लेकर राची के मुरहबादी स्थित बापु वाटिका में प्रदेश कॉंग्रेस मौन सत्यागरा कर रही है। लेकिन यहां प्रदेश कॉंग्रेस क बापु वाटिका के सामने मौन सत्यागरा कर रही है जिसमें प्रदेश के सभी नेता विधायक विधायक दल के नेता आदी शामिल है अब आप समझ सकते हैं कि किस तरह से दो गुटों में कॉंग्रेस बढ़ चुकी है एक तरफ अनुशाषन हींता के कारण जहां आलोग दू जिसके अध्यक्षता राजे ठाकुर कर रहे हैं वो बापु वाटिका में पूरी विधायक दल के साथ विधायक दल के नेता के साथ और जितने भी कॉंग्रेस के नेता हैं उनके साथ सत्यागरा कर रहे हैं अब देखना ये है कि चुनाव धीरे-धीरे नजदीक आ रहा है ऐसे में कॉंग्रेस का दो फाड में बटना कि कितना नुकसान दायक होने वाला है कॉंग्रेस के लिए। हाला कि करनाटक चुनाव जीत के बाद से कॉंग्रेस उत्साहित नजर जरूर आ रही है। एक तरफ जहां लोग बात कर रहे हैं कि कॉंग्रेस कही न कहीं पिछले कुछ सालू में बैक फूट पर गई थी, वहीं माचल प्रदेश की चुनाव की अगर बात कर ले, करनाटक चुनाव की बात कर ले, तो दोनों में जीत के बाद अब कॉंग्रेस फ्रंट फूट पर के हैं, उनके आवाज को कुंद करने का प्रयास किया जा रहा है, और जो एक साजिस के तहत, सुनियोजित सग्यंत्र के तहत, भार्ती जनता पार्टी के नेता, अपने आपको मेहूल, चौक्सी, नीरव मोदी, ललिप मोदी का तथा क्यथित, रिष्टेदार बनने का दाव करते हुए, नियालियों में मुकदमा किया है, और उस निमित कुछ निर्णाय आए हैं, अभी हम लोग सरवच नियाले में जाएंगे, जो भी नियाले का निर्णाय होता हम जरूर सम्मान करते हैं, लेकिन जो भाजपा की जो सुनियोजित साजी सहसाड्यंत्र है, उसका हम दिरोध दम तक करते रहें, परदेश कॉंग्रेस के ततोधान में बापू बाटिका के समक्च मौराबादी में मौन सत्यागरह का योजन किया जा रहा है, और स्वभाविक तोर पे जो तमाम कॉंग्रेस जन हैं, जिनकी आस्था और विश्वास राहुल जी के परती है, कॉ तमाम लोग आज इस मौन सत्यागरह में मौराबादी में। पूरी जानकारी उन से लेंगे, चितरंजन एक तरफ जहां कॉंग्रेस पूरी तरह से बीजेपी पर हमलावर है, बीते कुछ दिनों में जितने भी मामले सामने आये हैं, सब को लेकर कॉंग्रेस प्रदेश, सद्यक्ष, राजेश, ठाकूर ये कह रहे हैं कि राहूल पूरी जानकारी दर्शकों तक पहुंचा है, चितरंजन. कि वातिका में महत्पा गांधी के मूर्टी के नीचे, मोन, सत्यागरा अंदोलन कर रही हैं, जो कॉंग्रेस में शोड़र्ध के लिए ऐक खेमा वह बाबा अमेटकर की मूर्टी के नीचे, अपना सत्यागरा कर रही हरा हूल cela, इस राहूल गांधी के समर्तने, तो कहिन है, एक जूट है लेकिन एक जूट सिर्फ बातों पर ही नजर आई जो इनका परदर्शन विरोध परदर्शन इस दोनों ही निर्टाओं का अलग रूप से दिखाई है या सिर्फ पहली बार ही नहीं है कि कॉंग्रेस नेता दो खेमों में बटे हुए नजर आए इससे पहले आव लेक्ष बने है तब से इन लोगों का विरोध प्रदर्शन जारी है हलाकि अनुशासन हींता के कारण पार्टी से उन्हें निलंबित भी किया गया है अब सवाल ऐसे में यह खड़ा हो रहा है एक तरफ बीजेपी जो है चुनाव आने के कारण चुनाव नजदीक आ गई है इस कारण बीजेपी पूरी तरह से अग्रेसिव मोड में एक तरफ कॉंग्रेस राहूल गांधी के मसले को लेकर सत्यागरा कर रही है हलाकि मौन सत्यागरा कर रही है एक तरफ बीजेपी का अग्रेशन एक तरह गांधिवादी तरीके से जिस तरह से सत्यागरा चल रही है क पिर कॉंग्रेस का गांधिवादी तरीका बिल्कुल दोनों ही पार्टिया राष्ट्री पार्टिय और दोनों ही दोहजार चोबिस की तैयारियों में जूट चुकी जहां एक तरफ एंडिये वहीं यूपी एक महागडबंधन की तैयारी में चितरंजन आपको रोकना चाहेंगे हमारे साथ आलोग दुबे फोन लाइन पर जूट चुके हैं आलोग जी आपका बहुत-बहुत स्वागत है भारत न्यूज 24 में हम सीधा सवाल आपसे करना चाहेंगे जिस तरह से कॉंग्रेस दो गुटों में बढ़ती है नजर आ रही है ठीक है कॉंग्रेस एक तरफ जहां मौन प्रदर्शन कर रही है आप लोगों का प्रदर्शन अलग तरीके से क्यूं हो रहा है अलग जगो पर जाके आप राहूल गांदी को अपना समर्थन किस तरह से दिखा रहे और क्यों दिखा रहे हैं राहुल गांधी हमारे नेता है और जिस तरह से च्छावी भासनों के दौरान आरोप परत्यारोप के तहत मानहानी के मुकदमे में उनकी सदसता चली गई निचली अदालत के बाढ उपर के अदालत में भी उसको अस्तायतों दिया गया। हम अपने नेता राहुल गांधी जी के साथ खड़े हैं अवाचारी है मेरी। कि आपने नेता राहुल गांदी के साथ खड़ें ठीक है एक तरफ सुन है जी का अंगरिस की कारकरता पर देशों में जिलों में पर्खंडों में पचायतों कि अपना प्रदर्शन मौन सत्यागरह कर रही हां हमने भी मौन सत्यागरह मार्च अपने नेता के समर्थन में निकाला हमने लेकिन Priest लेकिन अलग पंक्टी-में में खड़े होकर ये प्रदर्शन क्यों कर रहें कॉंग्रेस के वह कि अब मने कर देखिए हर जगह पाटी के कारकरता अपने अपने अस्तर पर अपना समर्थन दिखा रहे हैं जिस तरह से एक ताना साग की सरकार हर हतकंडे अपना कर एक व्रक्ति के पीछे पड़े हुए देश में बढ़ती महलाई, पुचारी, अर्थविवस्ता, सीमा पर अस्तुरक्षित भारत, डबल इंजन की सरकार के द्वारा, मनिपूर के कुसासन का जीता जाकता उडारन इस सारे विश्यों को लेकर अगर राहुल गांधी जी मुखातिव हैं, बोल रहे हैं बारत जोड़ो एक्ता के माध्यम से जिस तरह से राजनराहुल गांधी जी के एक्सेप्टेंस बढ़ी है, दो हजार चौबिस के चुनाओ के मद्दे नजर, बिहार की पावन धर्ती से जिस प्रकार देश के संपुर्ण विपक्चिय दलों की बैठक एक संदेश दिया है देश की जनता के नाम, तो इस तरह की जो अनैतिक कारवाइद हो रही है, हम लोगों ने अनुथे अंदाज में प्रदर्सित किया, प्रदान मंत्री जी के कटाउट को लेकर ये दिखाया, दरसाया, कि उनके उपर के पॉकेट में सी बी आई और सी बी जी है, बाय के पॉके में जो है सतर्ड़ता आयोग है, तूचना आयोग है, आपने पूरी तरह से लोग तांत्रिक विवस्था पर सवाल खड़ा करना कर रहा है, कि किस तरह से पढ़न मेंटिरी अपने पैरों के तले संब्धान और लोगतांत्र को कुछल रहे है ये कोई नई बात हो ली है, हर लोग हर ब्रक्ति इस बात को समझ रहा है पुरा देश जान रहा है कि किस तरह से माकफॉल बनाया जा रहा है अगर कोई अगर कोई आलोचना करता है के इन सरकार का जी तो उसको पहले से सर्टिफिकेट दे दिया जाता है कि आप देश द्रोही है मीर जाफर की संग्या दी हमांते हैं आप विपक्ष में हैं आप सवाल उठाएंगे ठीक हैं हम यह मानते हैं हमारा सवाल यह नहीं था हमारा सवाल यह था कि आप लोगों में मतलब प्रदेश कॉंग्रेस में दो गुट क्यों नजर आ रहा है एक तरफ आप लोगों को जिस तरह से निलम्बित किया था और ये भी राजनितिक गलियारों में बाते चल रही है कि राजेश ठाकुर जब से प्रदेश अद्यक्ष बने हैं आप लोगों का मन मुटाव रहा है ठीक है अभी भी जब राहूल गांदी को समर्थम देने की बात आई आप अलग पंक्ति में क्यों खड़े हैं यही सव पर आप यह कहना चाहरे है मैं तो किसी भी शूरत हाल में नहीं चाहता हूं कि यह बर्तमान प्रदेश के हाथों में पार्टी के नित्रत होनी चाहिए वह उस लाइक हैं ही नहीं उनके अंदर में च्छबता ही नहीं है जाने के पहले उन्हों ने इसलिए इनको बनाया कि व और आज वही काम वो कर दिया है तो विरोध दो सैधांतिक है हमारा तो विरोध आज भी है अगर आप लोग यह विरोध कर रहे हैं चलिए ठीक है आपका विरोध आपके तरीके से साइध जायद होगा लेकिन इसमें आला कमान कॉंगरिस आला कमान क्यों आकçon नहीं ले रही है या फिर आप लोगों को जिस तरह से निलंबित किया गया इसके बारे में आला कमान कुछ नहीं सोचती है देखिए उनके तक बातें पहुंचे अब पार्टी में मिरने करने के लिए थोड़ा वक्त लगती है लेकिन मुझे पूरा एकिन है कि सप्ता देश दिन के अंदर मे हां चल रही है और जब तक और आपका कहना है कि आप राजे के विरोद में रहेंगे उनके विरोद में रहेंगे ना ना यह फिर आप tehdा नौन siamo अपने नेता के साथ खड़े हैं हम अपने निता के साथ पार्टी की विचारधारा के साथ। इसास। एक एक इन्सान का चो आपके एक सक्साथ हैं उनका विरोध कर रहा है वह लोगों ने जब से जब से अदक्ष बने में सब्सक्राइब करें गाली गालोज हुआ हुदला दहन हुआ उन्होंने जो है सबसे बात किया लेकिन ँनको ब्यक्तिगत जो है सिर्फ अ्लोग ढुबे से ही उनकी नाराजगी है उनकी खुनड़क है ज़ा किसी कि पिछले जन्म का उनको मुझसे लड़ाई है तो वो मुझसे बदला ले अगर उनके अगर वो प्रदेश अध्यक्ष हैं सही मामले में थे तो यह जिम्मेदारी उनकी थी कि अगर कोई नाराज है अगर किसी के अंदर में कोई कोई आक्रोस है तो उनसे बात करें उनको समझाएं उनसे चर्चा करें लेकिन चुकी इगो है उनके अंदर में उनको लगता है कि जिसके मीचे मैंने काम किया आज मैं उससे उपर हो गया तो मैं उससे क्यों बात करने जाओं तो संगठन का मुख्या के अंदर में किसी प्रकार की हीन भावना या पुरुआ गराद नहीं होना चाहिए ऐसा मेर आपका मरसा जुणने के लिए और इस एहम मसले पर तमाम बाते रखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद आलोग दुबे जी ये थे आलोग दुबे कॉंग्रेस के नेता जो पूरी तरह से विरोध कर रहा है कॉंग्रेस प्रदेश सद्यक्ष राजेस ठाकूर का हम जाना च करते हैं वह पार्टी की लोगों की बात सुनना ही नहीं चाहते हैं उनके अंदर इगो है आप वहां जमीनिस्तर पर मौझूद थे विधायक दल के नेता राहूल गांधी के समर्थन में मौन सत्यागरा कर रहे हैं राहूल बिजेपी के खिलाफ मौन सत्यागरा कर रहे हैं ऐसे में आप बताएं, राजेश ठाकूर को लेकर तमाम विधायकों का क्या कहना है? ये विरोधाबास हमेसा से देखने को मिनदेश रामेसर उराव की अध्यक्स अध्यक्स बनने की हो या उसे पहले अध्यक्स राजेश ठाकूर की अध्यक्स बनने की बात रही हो। करने की बात होती है तो हमेशा कॉंग्रेस में दो खेमा परदर्फन करते हैं जिसका आज भी इसकी इसकी एक खेमा जहां परदेश अज्यक्ट राजेश ठाकूर के नेतरतुवा में पुरा परदेश का आला कमान परदेश विधायक जलके नेता अलंगिर अलंगिर अलंग साहिज सभी विधायकों का यह अतास दिया गया था कि सभी विधायक आलोक दूबे जी ने बात करते करते राजेश ठाकूर को कटपुतली की संग्या दे दी हैं तब पुतली की संग्या देदी अब ऐसे में उनका कहना है कि हम विरोध नहीं कर रहे हैं राजेश ठाकुर हम सभी लोगों का विरोध कर रहे हैं उनके अंदर इगो आ गया है अब चुनाव एक साल बाद है 300 से कम दिन बचे हैं अब देखना ये होगा कि क्या कॉंग्रेस आपस मे ही लड़ती रहेगी या फिर आने वाले चुनाव पर फोकस करेगी